सुप्रभात बच्चों, मैं अरविंद कुमार आज आप सबों को व्याकरण में वर्ण की परिभाषा एवं उसका भेद पढ़ाने जा रहा हूँ। वर्ण वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका खंड न हो, जैसे ओ, दीर्घी, वो, च, क इत्यादि। पानी शब्द की दो ध्वनियाँ हैं, पा और नी। इनके भी चार खंड हैं, प जोड़ आ, नौ जोड़ दीर्घई। इसके बाद इन चार ध्वनियों के टुकड़े नहीं किए जा सकते, इसलिए ये मूल ध्वनियाँ वर्ण या अक्षर हैं। वर्ण के दो भेद हैं, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। स्वर वर्ण, स्वर उन वर्णों या ध्वनियों को कहते हैं, स्वर उन वर्णों या ध्वनियों को कहते हैं जिनका उच्चारण स्वतः होता है। इनकी संख्या ग्यारह है, जैसे ओ, आ, हर्षी, दीर्घी, हर्षु, री, दीर्घु, ए, ऐ, ओ, औ। व्यंजन वर्ण, जिन वर्णों का उच्चारण किसी अन्य स्वर के सहारे होता है उन्हें व्यंजन वर्ण कहते हैं। इनकी संख्या उनचालीस है, जैसे कवर्ग। कवर्ग में आ जाता है क, ख, ग, घ, अंग। च, चवर्ग, च, छ, ज, झ, ञ। टवर्ग, ट, ठ, ड, ढ, न। तवर्ग, त, थ, द, ध, न। पवर्ग, प, फ, ब, भ, म। इन्हें स्पर्श व्यंजन भी कहते हैं। इन्हें स्पर्श व्यंजन भी कहते हैं। अंतःस्थ व्यंजन य, र, ल और वो, इनकी संख्या चार है। उष्म व्यंजन, इनकी भी संख्या चार है, तालव्य सौ, मूर्धन्य सौ, दंत सौ और ह।
कुछ संयुक्त व्यंजन भी हैं, जैसे अक्ष, त्र, अज्ञो, स्र। दो तल बिंदु वाले भी व्यंजन हैं, र और ढ। बच्चों, इसे अच्छी तरह से पढ़ लें और नोटबुक में लिख लें।